हम लाते हैं टॉप नियूज, आपके फेवरिट टॉक शोज और अनलिमिटेट इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटिस्ट वीडियो के बारे में आप टेट जाने सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरिट वीडियो की तरफ ख्यानी तनखा पे एक वुजरियादम को आप निकाल रहे हैं और एक बारे जुन करने वाले बंदे को आप भरी कर रहे हैं और कहरें आप सादिक और अमीन हो कौन फैसला करें नियाजी सर्फ से जो कुछ करती रही है उसका फुद उसमें इतराफ किया है नवाज शरीफ मुखालफीन को लफजी कटहरे में ले आए सादिय अरब जाना कोई अजूबा नहीं अब वहें फैलाने वालों ने मुल्क पर जुल्म किया एतराफ जुर्म के बावजूद इमरान, सादिक और अमीन परार जमानत भी एक रास सब तद्बीर के तहट चल रहा है अदालत के बाहर मीडिया से गुफटगू दो बजे न्यूस कांफरंस करेंगे शरीव खांदान के खिलाफ नाब रेफरेंसिस साबक वजीर आजम नवाज शरीफ की ग्यारवी पेशरी मरियम नवाज और कैप्टन रिटारिट सब्दर भी हाजर हुए तीन गवाहों के बयानात कलम बंग, जराह मुकमल अब अदालत 9 जन्वरी को लगेगी अब जी हमारी पेशियां खत्म होगी हैं तो पेशियों वालों की पेशियां लगेगी अब वक्त आगी है कि मुशरफ भी हमारे साथ पेश होगा इन्शादा अब इस रियास्त और आइन को बचाना है तो मुशरफ को दालती कटेरे में लाना है कैप्टिन डिटार्ट सफ्टर की तोपो का रुख साबिक सदर की जानेब हमारी पेशियां खत्म हो गई अब पेशियों वालों की पेशियां लगेंगी रियास्त और आइन को बचाने के लिए मुशरफ को कटेरे में लाना है कभी अमपाइर की उंगली पर इनका पूरा आसरा होता है अब कहते हैं नजूमी करेंगे कामियाब सियास्त दान तो बनना सके पाकिस्तान की अवाम ने उनको वजीर आजम बनाया नहीं अब एक नाकाम कोशिश कर रहे हैं शारुखान बंदे लीगी रानुमाओं के कप्तान पर लफजी वार कभी अमपाइर के उंगली आसरा कभी नजूमी नवाज शरीप को सादिक और अमीन के सेर्टिपिकेट की जरूरत नहीं तलाल चौदरी की गुपतगू इमरान फ्रीट में खान के साथ जाली लगाना भूल गए मरिया मारंग जेब ने भी निशाने पर रख लिया बलुच इस्तान में हुक्मरान जमात नून लीग में दराडें बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया सुबाई वजीर दाखला की उहदे से छुट्टी खुद इस्ती फादिया सरफराज बुक्ती का मौक्त बजीर दिफाक अमरीका को दो टोक पेगाम पाकिस्तान खुद मुखतार मुल्क कोई डेड लाइन्स ना दे सदर ट्रम्प की ट्वीट नुक्ता इंतहा बंदू के लेकर अपने ही मुल्क पर चट दोरने का वाक्त गुज़र गया खुरम दस्तगीर का बरतानी नच्रियात इदारे को इंटर्वियू अमरीकी सदर के इल्जामात पालेमानी रहनमाओं को एतमाद में लेने का फैशला पालेमन की नाशनल सिकेरिटी कमेटी का इजलास कल तलब ट्रम्प और्डिक करा लें सच और जूट का पता चल जाएगा वजीर खारजा खाजा आसिफ का चेलिंज जू मोर के बाद अब नो मोर अमरीका का पाकिस्तान पर जिम्मेदारियां पूरी ना करने का इल्जाम दो सौ पच्छिस मिलियन डॉलर इंदाद रोकने का पैगा इस्लामबाद में बरसों डबल गेम खेली ये काबल कुबूल नहीं अक्वाम मुतहिदा में अमरीकी मंदू भी धमकाने लगी गेगा शदी दुंद ने रास से दुंद ला दिये कई मकामात पर हदे निगास सिफर गाड़ियां टकराती रही सुखे की में तीन अफराद जामबाद हादसात में मतादद अफराद जखमी परवादो का शेडियूल भी मुतास लाहर के लाके शादरा टाउन में ट्रेन हादसा बाप बेटी जद में आकर जांबहक लाचें अस्पताल मुन के रे टेपिटी मेर करासी को डी सीट करने का रेफरेंस ये तमाम लोग बानी एम केम की कटपुतली हैं वकील अर्श दोहरा के दलाईल इलेक्शन कमिशन ने 11 जन्वरी को फरीकें से तहरीवी जवाब और दलाईल तलब कर लिए पंचाब में जल्द इनसाफ की फराहमी के लिए एक और बड़ा एक्दाम चीफ जस्टिस का तमाम अज़्दामे फौजदारी और सिवल मौरिल कोर्ट्स काइम करने का फैचला सेशन जजजिस को मरासला बिजवा दिया गया बश्रावाला में सरकारी स्कूल पर कबज़े की कोशिश तलबा ने माफिया की एंट से एंट बजा दी सामान उठा कर बाहर फैंक दिया मुल्जिम गरफ़ता खबरदार होशियार मुल्ताम में पीने का पानी जहरालूद अरसेनेक और खतनाग बैक्टेरिया मौजूद सीवरिज का पानी तक शामिल वाटर टेस्टिंग लिबार्टरी की रिपोर्ट में इनकिशाफा शरीफ का बैन शामिल करते हैं उन्होंने आज इहतसाब अदालत के बाहर गुफ्तगू करते हुए ये कहा कि मुल्क के वजीर आजम को एक ख्याली तनख्वाह पर निकाला गया जिसने एतराफ जर्म किया उसे बड़ी अदालत ने कहा कि आप तो सादिक और अमीन है नवाज शरीफ कहते हैं कि थाबित होना तो दूर की बात उनके खिलाफ जर्म ही नहीं मिल सका इसके साथ साथ नवन ने बहीं कहा कि बताऊंगा इमरान खान की जमानत में भी एक राज है तनखा जो है वो भी ख्याली है ख्याली तनखा पे एक वज़र्याद्हम को आप निकाल रहे हैं और और एकाल जुन करने वाले बंदे को आप इक्विट कर रहे हैं बरी कर रहे हैं ता कहां से आसल किया था उस पे उन्होंने माफी मागी और आप मुझे से पहले सुन चुके हैं कि इमरान खान के लाकों पाउंड जो क्रोडों क्रोडों रुपया बनता है उसकी ट्रांजेक्शन उसने खुद उसका इतराफ किया है साबक वजीर आजम मुहमद नवास शरीफ ने इतसाब अदालत के बाहर जो गुफटगू की आपने सुना इस गुफटगू में दौरा सौदी अरब से मतालिक उन्होंने बात की इमरान खान ना एहली केस से मतालिक बात की यही नहीं बलके जिन चार मुकदमात का इंसिदाद देश्टगर्दी अदालत में इमरान खान को सामना है और कल के रोज उनकी जमानत मनजूर हुई उससे मतालिक बात करते हुए साबक वजीर आजम ने कहा कि उनकी जमानत ऐसे ही मनजूर नहीं हुई मैं आपको बताऊंगा कि इमरान खान की जमानत के पीछे आखिर रास क्या है साबक वजीर आजम ने पाकिस्तान तरीक इनसाफ के चेर्में को मुखातिब करके कहा कि इमरान खान साब आप अकबाल जर्म कर बैठे ये रिकॉर्ड की बात है एक तारीख रकम हो चुकी आपने अकबाल जर्म किया पिर आम मौपी मांगी आपने कहा मुझसे जर्म हो गया मुझे माफ कर दिया जाए लेकिन अमनेस्टी के लिए क्यों अपलाए किया इस पर हमारा बेंच उन्हें सादिक और अमीन डिक्लियर कर रहा है कि में तरीक इनसाफ इमरान खान से मुझालिक जो तनकीद की गए और खास तोर पर जो जमानत से मुझालिक बात की गए इसी पर हम रदे अमल ले ले लेते हैं चैप तरीक इनसाफ के तरजमान फवाद चौदी साब ने में जोईन किया फ़वाद साब बहुत शुक्री कि मुझालिक उनसे सवाल ना करें ऊसको डैवरेट करना चाते हैं इस पहस को फिरिक देन ये बहस तो रहे गी और ये बहस इसलिए रहेगी कि पाकिसान के लोगों का पैसा इनौल नो ओता और उनका ذاتी मस्दा होता तो इसके उपर बात बात होगी और बहुत आहम भी अब को बताएं कि नवाज शरीफ के इतसाब अदालत पेशी पर लीग इरानुमा सियासी हरीफों पर लफजी रेमान लेते रहे हमारी पेशियां खत्म हो गई अब पेशियों वालों की पेशियां लगेगी ऐसा कहना था कैप्टिन डिटाइट सफ्टर का दो हजार अचारा के इलेक्शन में इमरान खान की जमानते जब्द करा देंगे लीग इरानुमा तलाल चौदरी ने कहा जबके मरियम औरंग्जेप का कहना था कि इमरान खान अब शारुख खान बनने की नाकाम कोशिश कर रहे हैं जिनकी जरे जमानत अवाम ने जब्द कर ली थी उनको जमानत देने से कोई फरक नी पड़ेगा फैसला तो पाकिस्तान के लोग करेंगे नवाज शरीफ जो है वो दोजार अठारा की अलेक्शन में इनकी जमानतें जब्द करवा देंगे जितनी जमानतें इने देनी हैं जितने एहलियत के साटिफिकेट इने देने हैं वो दे देंगे कौन एहल है कौन ना है पाकिस्तान के लोग इसका फैसला करेंगे हम सियासत करेंगे अमपाइर की उंगली पर इनका पूरा आसरा होता है अब कहते हैं नजूमी करेंगे अब एक नाकाम कोशिश कर रहे हैं शारुखान बने की अर अभी आपको बताएं शरीफ खांदान के खिलाफ नाब रेफरेंसिस के वाले से केस की समात नौ जन्वरी तक मिलतवी कर दी गई है तीन गवाहों पर जरा मुकमल कर दी गई है अगली समात पर चथए गवाहों के समन जारी कर दी गए है अब तक मज़िए तोपर इस केस में ना मुकमल रह गया था उनके बेयानात को कलम बंद किया गया जरह मुकमल हुई और अब अदालत नौ जनवरी को लगेगी अभी आपको बताएं कि साबक वजीर आजम मुहमद दमाज चरीफ आज के रोज दोपहर दो बजे एक नियूस कांफरेंस करने जा रहे हैं पंजाब हाउस में ये नियूस कांफरेंस होगी और इससे मतालिक मुस्लिम लीग नौन की जानब से बताए जा रहा है कि दोपहर दो बजे पंजाब हाउस में साबक वजीर आजम और मुस्लिम लीग नौन के सदर अहम मौामलात से मतालिक अपने ख्यालात का इजहार करेंगे इस प्रेस कानफरंस में विफा के वज़रा भी नवाज शरीफ के हमरा होगे इसी बारे में मजीद जाने के हमार नुमाइदे आबिद मलिक हमार साथ लाइन पर मौजूद है आबिद कुछ मालूम हो सका किन इशूस पर बात करेंगे नवाज शरीफ जी बिल्कुल उजमा इस वक्त सुरत हाल जाए के साबिक विज़ादा मिया नवाज शरीफ और बिल्द झाल जाए के साब्यां के साथ और